Hello Friends, मेरा नाम है Dhiraj Kumar और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास में। देखो, जैसे कि आप लोगों को पता है, ये हमारी हंड्रेड प्लस Puzzle की सीरीज चल रही है। इसके अंदर बैंक पीओ और क्लर्क की जितनी भी आपके प्री एग्जाम में क्या कहते हैं Puzzle बन सकती है, वो मैं सारी यहाँ पर करवा-, करवाऊंगा। ये आपकी सौ से ज़्यादा Puzzle होगी। देखो, आज हमारी क्लास नंबर है फिफ्टी वन और हमारी कौन सी Puzzle है लिखी हुई है कंडीशनल थ्री वेरिएबल, मतलब Conditional Puzzle है और थ्री वेरिएबल है इसके अंदर। देखो, इससे पहले Conditional Puzzle की मैं दो क्लासें करा चुका हूँ। आज जो मतलब कि टॉपिक हम करेंगे, जो Puzzle करेंगे, उसका लेवल थोड़ा सा अप होगा। तो देखते हैं किस तरीके से हमें ये क्वेश्चन करना है। क्वेश्चन पे बढ़ते हैं आज के। देखो, जैसे कि मैंने बताया, Puzzle का कोई भी क्वेश्चन करने के लिए कोई शॉर्टकट ट्रिक तो होती नहीं है, बस आपकी रीडिंग और अंडरस्टैंडिंग अच्छी होनी चाहिए। रीडिंग से मतलब है आप तेज़ी से रीड कर सकें, ठीक है, और अंडरस्टैंडिंग का मतलब है जो पढ़ रहे हैं वही इंप्लीमेंट करें। ये नहीं जैसे कि यहाँ पर देखो लिखा है C belong to company T, आपने तो सही पढ़ लिया तेज़ी से, पर जब आप इंप्लीमेंट करने की बात आई, यहाँ का टी का मान लो कि क्यू हो गया या ए हो गया वी हो गया, तो वो फिर गलत ही बनेगी Puzzle, ठीक है। या तो बनेगी नहीं Puzzle, या बनेगी तो गलत बनेगी। तो पहले मैं Puzzle को रीड करता हूँ, देखता हूँ ये इस Puzzle में है क्या। देखो क्या लिखा है, सिक्स पर्सन है, ठीक है, इनके नाम दिए, बिलोंग्स टू डिफरेंट कंपनीज, ये कंपनी के नाम है, मतलब सिक्स पर्सन है, डिफरेंट कंपनी से बिलोंग करते हैं, या कह लो डिफरेंट कंपनी में वर्क करते हैं। They like different colour, वे डिफरेंट कलर पसंद करते हैं, कलर के नाम है orange, black, blue, pink, white और ये green white, but not necessary in same order. देखो ये इतना मैं, मैंने पढ़ा जब ये इंट्रोडक्शन था Puzzle का, तो मुझे पता चला ये Conditional Puzzle है, कुछ कंडीशन दी हुई है, उन्हें हमें फुलफिल करना है, तो यही हमारी Puzzle है। तो देखो इसमें क्या है, सिक्स पर्सन है, नाम दिए हैं, और वो सिक्स डिफरेंट कंपनी में वर्क करते हैं या बिलोंग करते हैं वहाँ से, और वो डिफरेंट कलर पसंद करते हैं। देखो बहुत स्टूडेंट को दिक्कत होती है कि क्या हम इसके अंदर कोई वेरिएबल फिक्स कर ले। काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर ऐसे होंगे जो क्या करते होंगे, पहले पहले वेरिएबल फिक्स कर लिया, मतलब कि मान लो उन्होंने नेम फिक्स कर लिया ए बी सी डी ऐसे करके। कुछ स्टूडेंट हो गए उन्होंने ये एक सिटी कर ली, कुछ होंगे कलर, पर ऐसे नहीं करना होता इस Puzzle को। देखो इस Puzzle के लिए कोई हिंट नहीं होती, हिंट एग्जामिनर खुद देता है। देखो जहाँ से देखो मैं Puzzle पढ़ूंगा, जहाँ से एग्जामिनर ने स्टार्ट करी है वहीं से करूँगा। देखो इसने पहले सी के बारे में दी ना, सी बिलोंग्स कंपनी टी, तो मैं पहले सी लिखूंगा, और फिर अगला वेरिएबल कौन सा है, टी है, तो देखो टी मैं लिख दूंगा। फिर कौन सा है, फिर कलर है, तो ऐसे। तो अगर मान लो इसने अगर पहले वाइट से होता तो मैं वाइट से स्टार्ट कर देता। मतलब इस Puzzle को आप सीधा पढ़ते जाओ और इंप्लीमेंट करते जाओ, पूरी Puzzle बन जाएगी। और साथ में बताना चाहता हूँ, जैसे कि मान लो ये पर्सन है, एक पर्सन है, इसके बारे में कुछ पॉजिटिव दिया है, मान लो इसके बारे में कितना पॉजिटिव हो सकता है, कंपनी के बारे में बता सकता है और कलर के बारे में दो पॉजिटिव हो सकता है मैक्सिमम, और मिनिमम वन हो सकता, मतलब मिनिमम तो जीरो होगा, मतलब बताए ना। तो आपको क्या करना है, अगर मान लो जैसे ए के बारे में एक चीज़ भी पॉजिटिव है, मान लो उसने ब-, बता दिया ए कम एक वर्क करता है आपका कंपनी बी, पी में, तो आप सीधा इंप्लीमेंट कर देना टेबल पे, या जैसे मैं बताऊंगा वैसे कर देना। अगर वो मान लो दो के बारे में बताता है फिर तो हमारी Puzzle पूरी हो जाती है। अगर कोई नेगेटिव दे रखा है, मतलब मान लो ए के बारे में कुछ नेगेटिव दे रखा है, ए मान लो पी कंपनी में काम नहीं करता, ये तो नेगेटिव हो गया, तो ये टेबल में इंप्लीमेंट नहीं हो पाएगा। देखो मैं बताता हूँ इसको पहले क्या करना है, इतना रीड करने के बाद ना एक तरीके से टेबल बनाई है मैंने, आप टेबल मत बनाना, टेबल में वक्त जाएगा। मैंने इसको मतलब कि प्रेजेंट करने के लिए अच्छा ताकि आपको क्लियर नजर आए तो यहाँ पर कर दिया है। आप क्या करना, आपको रफ पेपर मिलेगा एग्जाम में, सीधा लिखते रहना, जैसे कि सी लिखा था ना, सी टी ऐसे करके लिखते रहना, तो ये Puzzle पूरी बन जाएगी। देखो मैं बताता हूँ कहाँ से स्टार्ट करनी है। देखो मैंने बताया इस Puzzle के अंदर हम पहले पॉजिटिव देखेंगे, मतलब कि पॉजिटिव होना चाहिए किसी के बारे में। देखो मैं पहली लाइन पढ़ता हूँ, C belongs to company T, C company T से बिलोंग करता है, एंड सी के बारे में ही बोल रहा है, एंड लाइक वाइट कलर, तो मतलब ये तो पॉजिटिव है पूरा। तो मैं क्या करूँगा, इसको मैं अपने टेबल में इंप्लीमेंट कर दूंगा। तो मेरा स्टार्टिंग जो Puzzle होगी वो यहीं से होगी। देखो मैंने देखो यहाँ पर आपका हाईलाइट करा है, ये ग्रीन से क्या लिखा है, सी बिलोंग्स कंपनी टी। तो देखो मैंने यहाँ पर पहले नाम लिख दिया क्योंकि यहाँ पर सी के बारे में बात करी है, ठीक है। फिर देखो कंपनी लिख दी क्योंकि अगला इसने कंपनी के बारे में बोला था, T, C belong to T and like white colour, तो यहाँ पर लिख देना आप ऐसे करके वाइट कलर, ठीक है। ये इंप्लीमेंट हो गया। अब क्या करूँगा मैं आगे पढ़ पढ़ूंगा Puzzle में, कोई पॉजिटिव होगा तो इंप्लीमेंट करूँगा, अगर पॉजिटिव नहीं होगा तो मैं उसे स्टोर कर लूँगा। देखो मैं आगे पढ़ता हूँ, इधर ही इसी स्लाइड में देखो क्या लिखा है, the one who likes black colour belongs to company P. मतलब ये है कि वन, एक व्यक्ति जो कि ब्लैक कलर पसंद करता है वो कंपनी पी में काम करता है। तो देखो इस बार कम व्यक्ति का नाम नहीं दिया, तो मगर दो चीज़ तो पॉजिटिव है ना मेरे पास, मतलब कि ब्लैक के सामने तो पी आएगा, तो मैं क्या करूँगा, इसको क्या करूँगा मैं, इसको पी के सामने जो भी है, हाँ पी, हाँ ब्लैक के सामने पी, इसको मैं इंप्लीमेंट कर दूंगा। तो मेरा जो नेक्स्ट पॉइंट होगा वो यही होगा। देखो यहाँ चलता हूँ, क्या लिखा है, ऑरेंज से लिखा है the one like black colour, तो यहाँ पर लिख दो ब्लैक कलर के नीचे कलर आएगा ऐसे, बिलोंग्स टू कंपनी पी, तो कंपनी पी कहाँ है, कंपनी के नीचे कंपनी पी, तो इसमें दो पॉजिटिव है, तो इस तरीके से इंप्लीमेंट कर लेंगे। देखो यही मैंने यहाँ पर इंप्लीमेंट करा है, देख सकते हो आप, यहाँ पर पी आ गया, यहाँ पर उसका जो कलर पसंद करता है। अब मैं आगे बढ़ूंगा, देखो क्या लिखा है, डी लाइक्स ऑरेंज कलर, तो ये तो फिक्स है, मतलब इसमें भी एक पॉजिटिव दिया है, तो यहाँ पर अगली लाइन में लिख देना, यहाँ पर डी लाइक्स, यहाँ पर लिख देना ऑरेंज। देखो यही मेरा अगला पॉइंट होगा, इसको मैंने हाईलाइट करा और यहाँ पर मैंने ये देखो इसको इम्प्लीमेंट कर दिया इस तरीके से। देखो नेम के नीचे नेम और कलर के नीचे कलर। अब मैं आगे पढ़ूंगा, E belongs to company Q, ये क्या बोल रहा है, ई कंपनी ई क्यू के मतलब कि ई कंपनी क्यू से बिलोंग करता है, तो मतलब ई के सामने तो क्यू आएगा। आप देखो अब ई के सामने क्यू आएगा, देखो यहाँ पर तो आ नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर तो पी है, और इधर तो दोनों, इधर भी नहीं आ सकता, और इधर तो देखो इसलिए नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर डी है, तो सीधा लिख देंगे मैं ई के सामने मेरा क्यू आएगा इस तरीके से। यही मेरा अगला पॉइंट होगा। ये देखो इंप्लीमेंट करा। अब मैं आगे पढ़ता हूँ, अभी तक तो पजल हमारी ईजी चल रही है। B belongs to company S and does not like green colour. देखो अब मेरा एक नेगेटिव आया, एक पॉजिटिव आया, तो मैं क्या करूँगा, देखो इस पॉइंट में आप ये मत देखना एक नेगेटिव है, मतलब एक पॉजिटिव भी तो है, तो जो पॉजिटिव है उसको फिल कर दो, नेगेटिव को साइड में स्टोर कर लो। तो क्या लिखा है, B belongs to company S. देखो यहाँ पर तो बी आ नहीं पाएगा क्योंकि देखो बी के सामने तो एस आएगा ना इस तरीके से, तो यहाँ तो पी है, नहीं आ सकता। यहाँ पर बी इसलिए नहीं आएगा, डी बैठा है क्योंकि एस तो आ जाएगा मगर इस तरीके से, तो ये इधर आ नहीं सकता, तो मेरा बी यहीं पर आएगा और एस यहीं पर आएगा। और लिखा है वो पसंद नहीं करता ग्रीन, तो यहाँ पर साइड में आप लिख लेना ग्रीन कलर करके और क्रॉस कर देना, मतलब इसके सामने ग्रीन नहीं आएगा। ये देखिए ये मैंने यहाँ पर इंप्लीमेंट करके देखो इस तरीके से रिप्रेजेंट किया है। बी कंपनी एस में काम करता है और ग्रीन कलर पसंद नहीं करता। अब मैं आगे पढ़ता हूँ, लिखा है F does not like black green and pink. मतलब अब देखो क्या मैं इसको इस टेबल में इंप्लीमेंट कर सकता हूँ। देखो ना तो मुझे एफ के बारे में पता है, तो देखो मैं क्या करूँगा, मैं सीधा सीधा करूँगा। देखो एफ इधर भी आ सकता है अभी और इधर भी आ सकता है, तो मैं क्या करूँगा, एफ के बारे में पूरा नेगेटिव है तो मैं इसको स्टोर करूँगा। मैं लिखूंगा सीधा एफ कहीं पर साइड में और कलर लिख दूंगा इसके सामने और क्रॉस बना दूंगा। मतलब एफ ये तीन कलर पसंद नहीं करता है, ब्लैक ग्रीन और पिंक। देखो इसी को मैंने आगे करा इंप्लीमेंट। देखो इस तरीके से इंप्लीमेंट करना है। यहाँ पर मैंने रेड से हाईलाइट कर दिया ना, एफ के सामने ये तीन कलर नहीं आएंगे तो मुझे याद रहेगा, आप ऐसे क्रॉस बना देना, ठीक है। अब देखो आगे पढ़ता हूँ ये वाला line, the person who belongs to company R, मतलब जब वो पर्सन जो कंपनी आर से बिलोंग करता है डज नॉट लाइक ब्लू। देखो बड़ा सेंटेंस है काफ़ी, इसको ब्रेक करके पढ़ेंगे। And that person does not belong to F. देखो इसको समझ नहीं आया होगा, मैं देखो इसको दोबारा समझाता हूँ। देखो यही लास्ट पॉइंट है, अगर इस पजल मतलब इसको हम मैनेज कर लेते हैं इस पॉइंट को तो पूरी पजल हमारी बन जाएगी। देखो क्या बोल रहा है, the person who belongs to R. तो देखो आर कहाँ आ सकता है, आप देखोगे आर, देखो ये कंपनी का नाम है आर, तो आर इधर भी आ सकता है इधर भी आ सकता है, मुझे नहीं पता अभी। तो मैं लिखूंगा the person who belongs to R does not like blue colour. तो देखो यहाँ पर मैं ब्लू लिख दूंगा, ठीक है, इस तरीके से, और क्रॉस बना दूंगा। ब्लू पसंद नहीं करता है तो अभी तो कहीं पर भी मैं बता नहीं सकता कहाँ पर आएगा कहाँ पर नहीं आएगा। यहाँ पर भी देखो ब्लू नहीं है, यहाँ पर भी ब्लू नहीं है। और आगे पढ़ता हूँ एंड, मतलब इसी के बारे में बोल रहे हैं, and that person does not belong to F, मतलब वो एफ नहीं है। देखो अब इस इतनी लाइन से मुझे क्या पता चला, देखो आप देखोगे इस तरीके से, देखो देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो हाँ ये वाला पॉइंट मेरा बताना रह गया। देखो जल्दीबाजी में, देखो एफ ब्लैक ग्रीन और पिंक पसंद नहीं करता। देखो एफ क्या इधर आ सकता है, आप कहोगे एफ इधर इसलिए नहीं आ सकता क्योंकि यहाँ पर ब्लैक है और ब्लैक मना करा है तो एफ इधर नहीं आ पाएगा, बाकी तो फिल है तो एफ इधर ही आएगा। ये पॉइंट मैं बताना भूल गया, तो एफ इधर लिख देना इसको।
ठीक है। तो देखो मैंने नेक्स्ट स्लाइड में एफ लिख दिया, तो देखो अब तो मुझे पता चल गया ना एफ इधर ही आएगा। और बोला है आर आपका ब्लू कलर पसंद नहीं करेगा, ठीक है, और वो क्या कहते हैं एफ भी नहीं है। दो कंडीशन दी है इसमें, दो बातें बोली हैं। आर जो आर कंपनी से बिलोंग कर रहा है वो ब्लू नहीं पसंद करता, तो देखो ब्लू तो मेरा है नहीं, मैं बता नहीं सकता, और साथ में एफ नहीं है। तो अब मैं इसको फिल कर लूँगा। देखो यहाँ पर तो टी है, यहाँ तो कभी आर नहीं आ पाएगा कंपनी, यहाँ पर पी है, यहाँ नहीं आएगा। देखो यहाँ आ सकता है, अभी पता नहीं। देखो यहाँ पर क्यू है, यहाँ नहीं आ पाएगा, यहाँ पर एस है, यहाँ पर नहीं आएगा। देखो यहाँ भी आ सकता था, मगर उसने बोल दिया था जो आर है ब्लू पसंद नहीं करता, वो एफ से भी नहीं है, एफ कंपनी से भी नहीं है, तो देखो आर यहाँ पर भी नहीं आएगा। तो मेरी आर की पॉसिबिलिटी एक ही बचती है, डी के सामने आर आएगा। देखो यही मैंने आगे करा होगा, देखो डी के सामने मैंने आर लिख दिया, ये आपके देखो पूरा हो गया इस तरीके से। अब देखो यहाँ पर मेरे नेम है और यहाँ पर कंपनी है, यहाँ कलर है। देखो नेम में कितने फिल हो गए, one two three four five, एक बचा है वो यहाँ लिख देना, क्योंकि देखो छः ही पर्सन थे और कंपनी भी छः थी, यहाँ पाँच हो गए, यहाँ लिख देना। आपकी कंपनी और नेम तो पूरे हो जाएंगे। देखो शायद यही मैंने आगे करा होगा, देखो ये नहीं करा कोई बात नहीं, मैं कलर समझा देता हूँ, ये कर लेना, ये तो कलर हो गए ना पूरे, इसको मान लो ये मैंने पूरे कर दिए इस टाइम, ठीक है, यहाँ सर्कल बनाया। अब हम मैं करता हूँ कलर पूरे, कि कलर कैसे करो कर, कर फिल कर सकते हो। देखो तीन कलर हैं और तीन कलर बचे हैं, तो देखो सबसे पहले मैं जाता हूँ जिसके अंदर ना इसने बोला, देखो एफ, देखो यहाँ पर देखते हैं हम, देखो क्या बोल रहा है, यहाँ ग्रीन नहीं है, देखो जरा ध्यान से देखो, मैं देखो ऐसा कलर लूँगा जो दोनों में कॉमन हो। देखो एफ के सामने भी ग्रीन नहीं है, ठीक है, और यहाँ पर तो ऑलरेडी बताया था ग्रीन नहीं है, तो यहाँ पर पहले से ग्रीन नहीं था, मैंने कंडीशन कहीं पड़ी थी इसलिए लिखा था। और देखो एफ के सामने भी तीन कलर नहीं आएंगे, ब्लैक ग्रीन पिंक, तो यहाँ पर भी ग्रीन नहीं आएगा। देखो दो जगह ग्रीन आ नहीं सकता और तीन जगह तो पहले पहली ऑलरेडी कलर फिल है, वहाँ भी नहीं आ सकता, तो ग्रीन की पॉसिबिलिटी कहाँ होगी। तो ग्रीन देखो, ग्रीन मतलब कि जो फिक्स पॉइंट है ग्रीन मेरा यहाँ पर होगा, इसको फिल कर देना। अब और कलर यहीं पर फिल करते हैं हम, ठीक है, तो ग्रीन हो गया ना। अब देखो मैं चलता हूँ इस पर, देखो यहाँ पर चलता हूँ, क्या यहाँ पर एक मिनट, ये देखो अब मैं एफ के पास जाऊँगा। देखो एफ के पास क्यों जाऊँगा, क्योंकि एफ के ने दो कलर के लिए मना करा है। देखो ग्रीन के लिए मना करा है, हटा दो, ग्रीन तो हो गया, बाकी ये दो कलर और नहीं आएंगे। और देखो यहाँ पर कितने कलर हो चुके हैं, देखो वाइट है इसमें कॉमन, नहीं वाइट नहीं है, ब्लैक है, हाँ देखो ब्लैक है, यानी कि ब्लैक भी नहीं आएगा, ठीक है ना। वाइट और ब्लैक तो पहले से ही मतलब कि यहाँ पर आए हो चुके हैं, तो इसलिए मैंने काट दिए, ठीक है। देखो एक दो तीन चार हो गए ना, और देखो पिंक का ही कॉमन नहीं है, तो ये पांचवा कलर हो गया। तो देखो चार कलर तो पहले से फिल हो चुके हैं आपके, और एक कलर यहाँ पिंक नहीं आएगा, तो जो बचा हुआ छठा कलर ना वो यहीं पर आएगा। वो कलर का नाम देखोगे यहाँ पर कहीं मिलेगा आपको, ऑरेंज है, तो यहाँ पर ऑरेंज लिख देना, बाकी एक कलर बचा हुआ वो यहाँ लिख देना Puzzle पूरी। देखो यही शायद मैंने आगे करा होगा, ये देखो इस तरीके से करा है। देखो यहाँ पर देखो जो बचा हुआ है ना यहाँ पर, यहाँ पर तो आपका देखो ब्लू आ जाएगा इस तरीके से, ठीक है। ऑरेंज नहीं था वो दूसरा था, मैंने ऑरेंज बोल दिया शायद गलती से। यहाँ पर देखो ऑरेंज तो फिल था ना पहले से ही, जो यहाँ पर देखो बचा हुआ है, देखो यहाँ पर समझा देता हूँ क्लियर और समझ आएगा। यहाँ पर थोड़ा स्पेस कम है, देखो कैसे मैंने करा था, देखो देखो यहाँ पर ग्रीन है और यहाँ ग्रीन है, तो ग्रीन तो मेरा यहाँ आ गया था ना, ठीक है, ये तो समझ आ गया था। देखो यहाँ पर कौन सा आएगा, देखो यहाँ पर ना देखो कौन कौन सा नहीं आएगा। अब पहले ये कलर फिल हो चुके हैं चार, तो ये तो कभी आएंगे नहीं, रिपीटेड कलर तो आ नहीं सकते। देखो ब्लैक इसमें रिपीट है, हाँ ब्लैक को काट दो। ग्रीन है, देखो ग्रीन है। अब देखो पिंक इधर मना करा हुआ है, पिंक इधर मना करा हुआ है, ठीक है। जब पिंक मना करा तो देखो कलर कितने हो गए, वन टू थ्री फोर ये फाइव, तो सिक्स कलर है, जो छठा कलर है वो देखो यहाँ पर ब्लू आएगा, जो बचा था शायद ब्लू ही था। और यहाँ पर एक जो बचेगा बी के सामने वो शायद पिंक आएगा। देखो यही सारा Puzzle में है। देखो यहाँ पर देखो पिंक कर दिया। अब देखो वहाँ जहाँ पर जो बचे थे नेम और ये पूरे हो गए। देखो इस तरीके से ये Puzzle हमारी है। फिर इसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछेगा। देखो क्वेश्चन किस तरीके से है, हु लाइक ब्लू कलर, तो सीधा ब्लू कलर पे जाओ। देखो ये मैंने सर्कल करा, ब्लू कौन सा पर्सन कलर पसंद करता है, ये है एफ, एफ है मेरा ऑप्शन नंबर ई में। In which company E works, मतलब ई किस कंपनी में काम करता है। देखो ई ये रहा, इसके सामने क्यू है तो क्यू कंपनी में काम करता है, ये ऑप्शन नंबर सी में है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, who likes pink colour, pink colour कौन पसंद करता है, पिंक पे जाओ, देखो पिंक कौन पसंद करता है, पिंक पसंद करता है बी, बी मेरा है ऑप्शन नंबर ई में। नेक्स्ट पे चलता हूँ, ये देखो ये वाला क्वेश्चन है, which of the following is true about D. तो इस तरीके का क्वेश्चन आता है तो सारा रीड करना पड़ेगा, तो डी मैं अंडरलाइन कर लेता हूँ इस तरीके से सर्कल। अब पढ़ते हैं डी के बारे में। लाइक ग्रीन कलर गलत है, ये तो ऑरेंज कर रहा है, ये गलत बात है। ये क्या लिखा है, वर्क इन कंपनी क्यों नहीं, आर में कर रहा है। लाइक वाइट कलर ये भी गलत है। Work with work in R company ये सही है, और नन ऑफ द वो आएगा नहीं, तो ऑप्शन नंबर मेरा डी आएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो ये find the find odd one out, इसमें से ऑड बताओ। देखो सी के सामने पी लिखा है, देखो सी के सामने पी नहीं टी आएगा, कंपनी टी में, तो ये गलत हो गया। ए ऑरेंज है, ए के सामने तो ब्लैक कलर आना चाहिए, ये भी गलत है। बी के सामने यू है, देखो बी के सामने एस आना चाहिए। एफ के सामने पिंक है कहीं, देखो एफ ये रहा पिंक है, गलत हो गया ये भी। ई के सामने क्यू है, देखो ई के सामने क्यू सही है। तो देखो इसमें ऑड वन आउट पूछा था, तो ऑड वन आउट का मतलब होता है कि चारों पांच जो भी हैं इनमें से चार तो किसी सेम पैटर्न पे लिखे होंगे और एक लिखा हुआ डिफरेंट पैटर्न पे। तो देखो इसमें चार एक ही पैटर्न पे, मतलब चार तो गलत हो गए, तो ये हमारा ये एक पैटर्न पे हो गए, और जो लास्ट वाला ये राइट है, ये अलग पैटर्न पे, मतलब चार गलत एक सही, तो डिफरेंट कौन सा हुआ, डिफरेंट ये वाला हुआ, तो ऑप्शन नंबर ई होना चाहिए। ये देखो इसका मैंने यहाँ पर आंसर भी दिया है। और देखो इस तरीके से ये Puzzle आज हमारी सॉल्व होती है कि देखो अगर आज इसका पीडीएफ चाहिए तो ये टेलीग्राम चैनल का नेम है, ये वाला जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, यहाँ से डाउनलोड कर लेना। यहाँ पर सारे मतलब जितनी भी क्लासेस होती है सारी पीडीएफ मिल जाती है। और ये है, इसको जो सर्कल कर रहा हूँ ये यूट्यूब चैनल का नाम है। क्या करना है, इसको सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। देखो आज की क्लास को यहीं एंड करेंगे, क्लास नंबर 51 थी। अब जो भी इसके बाद होगी 52, एक नई Puzzle होगी, उसको देखते हैं वो कौन सी Puzzle होगी नेक्स्ट क्लास में।